को हैं यहां पर हुआ क्या यहां पर हुआ क्या मार्केट में भहुत तेजी से बाजार उपर चला गया और इतना भी उपर चला गया कि बाजार ने अपना all time high लगा दिया मैं निप्टी की बात कर रहा हूँ तक्रीबन तक्रीबन 22,590 के आसपास से निप्टी ने जब उच्छाल मारी तो 22,930 याने की 23,000 के आसपास में इसको बोलते है बुल रन इसको बुल रन बोलते है ट्रेंड बोलते है तो कभी-कभी होता क्या है आज खरीदने का ठीक है अल्टीमेटली क्या होगा वह हलका सा नीचे आएगा और हम सोचेंगे बाजार नीचे से 200 पॉइंट उपर गया एटलिस 50 पॉइंट नीप्टी नीचे आ जाएगा तो हम 50 पॉइंट का इज़ार करेंगे वह 10 पॉइंट नीचे आएगा और वहां से फि पर नहीं जाएगा फिर हम दूसरा पूट खरीदेंगे हम यह नहीं समझेंगे कि बाजार ट्रेंडिंग है और बाजार में आपको सिर्फ कॉल खरीदना ही पड़ेगा फिर हम पूट खरीदेंगे फिर वह 10 पॉइंट 15 पॉइंट नीचे आजाएगा और वहां से फिर चलगा कि मेरा लॉस हो रहा है जो मैं स्टैटेजि में से कर रहा हूँ उस त्रेजी में या फिर उस टेक्निक से हैना मुझे लोस हो रहा है तो क्यों मैं उसमें जाओंगा यह चीज एक आम साइकोलोजी है और यह तक्रीबन तक्रीबन 95% ट्रेडर के दिमाग में यह होता है उसमें से यह लगा लो कि कहते हैं ना कि भाई 10 में से 9 ट्रेडर लॉस करते हैं तो उन 9 में से 8 ऐसे होते हैं जो सिर्फ चाहते हैं कि उनका बाजार उपर ही रहे हमेशा क्योंकि कभी शॉर्ट करना खेला ही नहीं देखा ही नहीं हम क्या है छोड़े लोग है हम जैसे कि हलाकि यह कहना उचितनी होगा लेकिन हम लोग क्या positive हम सोचते हैं कि हम भी खुश रहे और सामने वाला भी खुश रहे इस तरह से यह होता है business mind यह नहीं कहता है business mind कहता है सामने वाला के बारे में हमको नहीं पता हमारा profit होना चाहिए यह होता है business mind वहाँ पर emotions नहीं है और हम लोग डालते emotions का तड़का इसलिए हम लोग को होता है loss अब यह चीज़े अगर हम दिमाग से हटाएंगे, इमोशेंस वगरा यह सारी चीज़े, तो हम क्या करेंगे, ट्रेंग को पकड़ेंगे फिर, ट्रेंग को पकड़ेंगे, बाजर गिर रहा तो कि दो गिरने दो ना, उसमें क्या है, बड़े बड़े लोग भी तो चाहते है कि हमेशा चाहते है कि बादर उपर जाए, तो यह हमारे जो सेंटिमेंट है, यह हमें हर दिन मारते रहते हैं, हर दिन हमारी जेब खाली होती रहती है, तो अभी तक का जो अनुभो था मेरा, वो मैंने हर वीडियो में आपके साथ शेयर किया है, आज भी एक बहतरीन अनुभो आपके साथ में शेयर करूँगा, आपको लगेगा कि यह हाँ, वाके में ऐसा होता है, तो आप जरूर इसे एकसेट करिए, देखिए, देखिए बाजार में क्या होता है, कि यह आज का बाजार जा रहा था ट्रेंडिंग, हम क्या करते हैं, पी और सी, इसी के अंदर बंदे क्या हैं, ये कौन सी साइकोलोजी, जो मुझे सस्ता मिला, मैं भो खरी दूँगा, मुझे जो महेंगा मिला, मैं उसे बेचूंगा, ये जो साइकोलोजी मारती है, हमको ट्रेंड को ऐड्याट करना है, तो इस वीडियो में आज हम ट्रेंड को ढूंडेंगे, ठीक हे, ये 400 400 पॉइंट की रैली बाजार खुलते ही हमको पता चला था कि यहां पर 400 पॉइंट की रैली अभी आने वाली है और आज मैं पूट नहीं खरीदूंगा आज मैं किसी भी कंडिशन में पूट नहीं खरीदूंगा चाहे मुझे कॉल खरिदने का मौका ना मिले क्योंकि मैं हिम् नहीं कर पा हुआ लेकिन अगर आप सोचेंगे तो आपको यहां पर भी आप कॉल खरीद सकते थे मौका था यहां पर भी कॉल खरीदने का मौका था यहां पर भी था यहां पर भी था यहां पर भी था आप किसी भी लेवल पर कॉल खरीदते किसी भी समय कॉल खरीदते तो आपको दो परसेंट एक परसेंट प्राफिट आराव से मिल रहा था मुझे खास करके ठीक है तो यह हमारी साइकोलोजी नहीं बाजार ऊपर चला गया अगर कॉल खरीदूंगा तो नीचे आएगा नीचे तीस रुपे का कॉल ऑप्शन का निफ्टी में 22,600 का खरीदता हूं अभी खरीदूंगा अभी खरीदूंगा बोलते बोलते 80 का हुआ वो सत्तर पर गया में जब देखा तो तो तीस रूपे का जो कॉल था था थार्टी रुपे का ओप्शन का 22,600 का वो लास्ट में गया था Čप बताईए तीन सो ठाउन रुपए इसी रैली में गया था ठीक है तो मेरा कहना है इस वीडियो में खास यह मकसद है कि भाई हम ट्रेंड ट्रेंड ट्रेंडिंग मार्केट को फालो करना चाहिए और दूसरी चीज यह है कि बाजार में हम कैसे पता लगा सकते हमको कौन बताएगा हमें ब भूल बाजार में हम ऐपको बटा देता हूं बाजार छलता है कभी कभी न्यूस के उपर तो आपको न्यूस कौन बताएगा हमको न्यूस कौन बताएगा कोई हमको न्यूस नहीं बताएगा कोई भी बैठा नहीं है कि आज अमेरिका में ये होने वाला है चीन में ये होने वाला है तो आप यहां पर विक वाली करो या फिर खरीदारी करो देखें मै न्यूस जो है बाजार चलता है, पूरा टोटल ही चलता है अप्शन में बहुत बाद अनुभू किया एक दिन था जहां पर क्या हो रहा था ये triangle pattern है चंदरयां 3 launch हो रहा था हमको पता नहीं था हम तो बाजार में यार बाजार तो ऐसे train कर रहा था ऐसे चल रहा था बाजार ऐसे चल रहा था और एक समया था बाज़ार range bound काम कर रहा था ठीक चंदरयां 3 की news थी और launch होने वाला था स्रीहरीकोटा से तो हमको पता नहीं था भाई साब लेकिन जो बड़े बड़े डेडर है जो बीग मनी है उनको पता है कि चंद्रयांत्री लांच हो जाएगा तो बाजार में क्या होगा बुम हो जाएगा अगर चंद्रयांत्री लांच होना फेल हो जाएगा तो बाजार इध इसलिए बड़े बिग मनी के पता है कि यहां से बाजार कहाँ जाएगा बस वह इंतिजार करते हैं। डायरेक्शण 2 होती है। इधर जाएगा यह इधर जाएगा इसलिए वहां पर चोड़े चोड़ें चोड़ें से कैंडल से बनते और हम सोचते है कि ब्रैखाउट आने वा की expiry निप्टी की और ये देट और ये 23 तारी की expiry है और ये सवानू बज़े का चार्ट है ठीक है यहाँ पर सवानू बज़ गये हैं और ये है पूरी की पूरी option chain ये पूरी option chain है मैं आपको बता देता हूँ बाजार में कितना interesting factor हो चलता है जो हमको अभी तक पता नहीं लगा था यहाँ पर market अभी थी 23,600 ठीक है आप यहाँ पर देखे अब चार्ट देखने के हमको ज़रूत नहीं यह रेजिस्टन्स साइट का यह रेजिस्टन्स है यह वाली साइट जो है वह रेजिस्टन्स है और यह क्या करती है रेजिस्टन्स क्या करता है कि बाजार को नीचे गिराता है और यह सपोर्ट है बाजार को ऊपर लेके जाती है ठीक है यह ध्यान रखिएगा मैं दुवा हजार के ऊपर open interest दोनो changing open interest और weekly open interest resistance side में वहाँ पर 13000 में जाके रुका हुआ है ठीक है और बाजार अभी कहा है 22600 पर ही है और यहाँ पर दिखिए तो यहाँ पर भी थोड़ा सा changing हो रहा है कहाँ पर support side में और resistance और support दोनों के दोनों 22600 पर है अब फिलाल देखेंगे तो नव बज़ के 16 मिनिट हुए है तो open interest support side का विक टूर्स बॉटम है और resistance विक टूर्स टॉप है तो यहाँ पर यह है कि कौन सा scenario है मैं यह इसकी जादा में पर नहीं है मतलब है पता कौन सा scenario है लेकिन कहना इसका कहना ही का मतलब यह है कि bottom पर जाएंगे तो call खरीदना पड़ेगा और top में जाएंगे तो put खरीदना पड़ेगा ठीक है यह था फिलाल का अब इसे हम करते है प्ले ठीक है प्ले करेंगे देखिए आप देखते रही है क्या होता इसमें प्ले करते रहेंगे बाजार चल रहा है यहाँ पर 23,000 पर रेजिस्टन साइट पूरी की पूरी यह सपोर्ट साइट का उपन इंटरेस है वह विक्टोर्स बॉटम है और थोड़ी देर के बाद में आपको पता चलेगा लेकिन पहले टिक में यह था कि 23,000 पर उपन इंटरेस था रेजिस्टन साइट का वहां पर 23,000 में खल्चल होने वाली है यह हमको सुबह पता चला थ आपो की दिमाग में यह चलेगा आपके की मैं दिन में कभी वह इंसान अगर मिलेगा तो मैं उसे क्या को रहेंगा लड़ाई करूँ मैं उसे पूछूंगा कि तुने ऐसा क्यों किया अगरा आपको किसी से अच्छी बात करनी है कि इसी को धन्यावाद देना है तो आपकी लोगों महना वही market में भी है शेर market भी ये सोचता है कि मुझे उपर जाना है ना तो मैं पहले एक बार कम से कम बताता हूँ कि मुझे उपर जाना है मेरा इरादा तो नव साड़े नो बजे के आसपास generally market में एक option chain में एक आईना प्रदरशित होता है उस आईने में clear होता है कि कि वह जाएगे मैंने यह चीज पहले हम नहीं देखते थे यह पहले मैं पहले बिल्कुल नहीं देखता था लगने आपको बोला कि बाजार निचे जा रहा था तो हम काल खरित थे पहले और बाजार उपर जाता था यह आज नहीं तो कल जाएगा और देखिए बार-बार अभी भी यहां पर आने की कोशिश कर रहा है जब कि बाजार शेसो सेवंटी फॉर पॉइंट उपर चला गया बाजार हलका सा तीच-चलीस पॉइंट नीच गया था जब खुलते ही बाजार अभी बाजार में पाउने को अब ज्यादा बताने की क्या जूरूत है कि मैं यह समझता हूँ कि इससे आपको अंदाजा लगना चाहिए शुरू-शुरू के समय में ही आपको अंदाजा लगेगा कि बाजार उपर जाता है जब बाजार को बहुत लंबा सफर ताय करना होता है ना मैं आपको एक नीचे आने का चांस रहता है बाजार को अगर उपर जाना है ना बाजार कभी किसी को भनक नहीं लगने देगा कि वो नीचे नहीं आएगा हर समय आपको यह लगेगा कि वो नीचे आएगा नीचे आएगा नीचे आएगा लेकिन धीर धीर उपर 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 उ और बाजार को उपर जाना है और बहुत तेजी से उपर जाना है बाजार को कोई बहुत जल्दी है क्योंकि उसको जितना तेजी से उपर जाना है उतना तेजी से थोड़ा नीचे भी आना है तो वो क्या करेगा बड़े बड़े कैंडल्स बनाएगा लेकिन उसको धीरे धीरे उपर जाना है तो चोड़ी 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 कैनलस बनाएगा ऐसे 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 और फिर उपर जाएगा ये चीज़ मैंने देखी और आज यहीं बाजर में हुआ तो यह हमने देखा और देखिए अब मैं लास्ट के टाइम पे आपको ले जाता हूँ तीन बज़ के बिस मिनट पे है ना तीन बज़ के बिस मिनट पे जाएंगे हम और तेज तारीक के चार्ट में जाएंगे मैं इसे कर लेता हूँ फिल्टर फिल्टर करने के बाद यहाँ देखेंगे कि बाजार में क्या हुआ हम देख रहे हैं कि मार्केट में एक अलग ही सेन हमको दिखुए है gustado यहाँ और एपनी हरकत कर रहा है ठीक है यह देखिएगा ट्विन्टिफ्री थाॉसंड पर जाकर बाजार में resistance strong हो गया है यह resistance है यह strong हो गया है विक्ट वॉटम है वो कोई इकत नहीं है और यहां पर बाईस हजार 950 पे आके support भी strong होने की कोशिश कर रहा है दिरे दिरे उपर आ रहा है support support भी दिरे दिरे उपर आ रहा है तो यह है and support तो आय गई लेकिन यहां पर कुछ हरकत दिख रही है ये मुझे लग रहा है कि 23,450 पे जाने के बाद अभी मतलब मुझे लगता है कि दोग दिन और बादार उपर जाएगा फिर थोड़ा सा रिट्रेस्मेंट आ सकता है क्योंकि आगे वाली इस मुझे मैं रिखा रहा रिखाया इसे यहां को अंधाजर लग रहा है कि बादार इससे नीचे नहीं रहेगा इससे नीचे Jasmin उन्होंने जिस strike price पे contract को write किया है, call write किया है, उससे नीचे रहेगा, बाजार उनको फाइडा है, उससे उपर जाएगा उनको loss है, अब उनको पता चल रहा है, बाजार उससे नीचे नहीं रहेगा, उससे उपर जाएगा, तो वो loss में क्यों अपना सवदार रखेंगे, बाजार उससे उपर ही रहेगा, पुट साइड में जो भी writing करते हैं, उनको तभी फाइदा होता है, जब बाजार उनकी strike price से उपर रहेगा, ठीक है, तभी call की किमते बढ़ेगी, तभी उनको फाइदा होगा, ये चीज़े हैं, तो समझने के लिए ये option chain है, जटील, complicated है, धीरे-धीरे समझिए, हमको भी काफी साल लगे हैं, कहीं आप ये उम्मीद करेंगे, कि भाई, मैं छे मेने में एक साल में सिखूंगा, सिखेंगे ज़रूर, लेकिन अभी बहुत बाकी है सिखने के लिए, ये ही मेरा कहना है, सिखने के लिए तो आदमी एक trade में भी सिखता है, कि कैसे उसने गलती की है, लेकिन वहीं चीज है कि उस गलती को अगर नहीं दो रहाएंगे तो तो जल सिखलाई है, अगर उस गलती को बार-बार दो रहाएंगे तो फिर वह आदत है, है ना, तो हमारी खराब आदत हो से ही तो हम लहारते हैं, अगर हम किसी चीज से हम व सुब करण करने है कि आदि नहीं होना पैसे कऊने की कोशिश करना है कमाने की कोशिश करना है जाधा लालच अगर हम सटॉक मार्यग करनी है अगर हम सटॉक मार्यड में था उन्हुंभाव हमने क्या करना चाहि drill जो लोग पहले से stock market में हैं जोने पहले से analysis किया अगर आपको एक जगह से दूसरे जगह जाना है या तो फिर आपको माननो खेत में जाने के लिए आफिस में जाने के लिए गाड़ी चाहिए तो क्या हम अपनी गाड़ी बनाते हैं क्या अपनी गाड़ी तो नहीं बनाते हैंना हम भी है搞े से हाड़ार में उनको हम खरीटते हैं जैसे भी हापको मिलती है है data के उस हिसाब हम खरीचते हैं अई तुनियें कि हम स्टॉश के कूप मार्केट में अपना हिनया नियम बनाने की शुचिश्श करते हैं यह मेरे समझ में नहीं आता है, आज तक मैं भी इसी के पीछे था, मैं भी इसी के पीछे था आज तक, अब मुझे समझ में आगी, क्यों हम, यह देखिए, उबेर, यह जो टैक्सी है, उबेर, ओला, है ना, फ्लिप कार्ड, अमेजॉन, ठीक है, इनके पास अपना क्या है, कह आपने Amazon का अपिस देखा कहीं आपने Uber का कोई conductor दोड़ता हुआ देखा, क्या कहीं Uber की parking देखिए अपने की, ये सारी Uber की गाड़िया है अपनी, ये सब दूसरे लोगों का है, ठीक है Uber, Ola, गाड़िया सब दूसरे लोगों की है Flipkart में सामान कोई और बेशता है Amazon में सामान कोई और बेशता है लेकिन जो बेशने वाला है उससे अमीर कोन है, इन कंपनियों के मालिक क्या समझ़ए इस सीज़ से इस सीज़ से मैं तो एकी चीज़ समझा हूँ तो हम भी क्यों ऐसा नहीं करेंगे करते हैं कि बाजार में पहले से ही जो अवेलेबल माटेरियल है उसका इस्तेमाल करके हम अपनी स्कील को डेवलप करें हम क्यों ये समझते हैं कि भाई इसके दस लाग सब्सक्राइबर होंगे या फिर ये हर रोज एक करोड रुपे कमाता है तो ये हमारा दुश्मन है क्यों हम ऐसा समझेंगे भाई उसके पास में क्या खाशियत है वो खाशियत हम लेंगे हमारा स्कील बढ़ाएंगे उसके बाद में जिसके 25 लाग 50 लाग मैं सब के देखता हूँ मैं अभी नाम मुझे याद नहीं मुझे सिर्फ इन्वेस्टिंग डाड़ी याद है क्योंकि मैं उनी का लाइव डेटा यूज करता हूँ इसलिए तो मैं इन्वेस्टिंग डाड़ी के वीडियो देखना चाहिए उनके अनुभव क्या है उन्होंने कैसे बाजार को देखा इतने सालों से हम तो अभी आये ना वो तो पुराने लोग है उन्होंने इन्वेंटेट की है चीजे उनके अपने अपने नियम है उन नियम को हम एकत्रित करेंगे देखेंगे कि हाँ इनका कहना सही है इनका कहना गलत है इनका कहना गलत है इनका कहना सही है यह सारी चीजों का आकलन करेंगे और फिर आप अपनी एक किताब बनाएंगे जिसको क्या बोलते है वोला वोला उबेर फिर वो लोग फिर पैसा कमाएंगे क्या ना उनकी गाड़ी है ना उनका ड्राइवर है कुछ ने खाले का अप्लिकेशन बनाए है दिमाग लगाए है लोगो की ही प्रापरटी का यूज करके लोगों को भी दे रहे है और खुद लोगों से ज़्यादा कमा रहे है तो यह टेकनीक का लाना ज़रूरी है स्टाउक मारकेट में एक ट्रेडिशनल खेटी की तरह अगर हम stock market में support, resistance और emotions गुसाते रहेंगे तो फिर भाई और हमेशा stock market उपर ही जाए तब ही हमको फाइडा मिले अगर ऐसा सोचेंगे तो फिर गए काम से दोस्त फिर नहीं हमारे लिए stock market इसमें कुछ नया करना पड़ेगा अगर आपको लगता है कि मैं यह जो चीजे बता रहा हूँ इस वीडियो में अच्छी है और काम की चीजे है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और आपको और लगता है कि यह चीजे सेयर करने वाले भी है किसे दूसरों के साथ तो सेयर भी कीजिए और आपको फिर लगता है कि हमारे वीडियो आपने और देखनी चाहिए तो उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए हापी टूरी